प्रिये दोस्तों, प्रभु ये इशु के नाम में नमस्कार, शास्त्री जानसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ. शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवन सहज भाशा में प्रवचन के लिए जग्त प्रसिद्ध हैं. उनका कोई भी प्रवचन आप से छूट न जाए उसके लिए इस पाठ़े माला को सबस्क्राइब कर लें. सबस्क्राइब करना बहुत ही आसान है. इस वीडियो के नीचे एक सबस्क्राइब बटन दिखता है. पहले उसे क्लिक कर दें. उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें. बस हूग गया काम. अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी प्रभू के नाम की स्तूती हो आपन लोग पिछले कुछ हफ्तों से पवित्र बाइबल के एक पुस्तक का अध्यान कर रहे हैं पुस्तक का नाम है रोमियों जैसा मैंने इसके पहले कई बार बताया था उस समय रोम नाम का प्रदेश था जो सारी दुनिया का लगभग, सारी दुनिया का शासन करता था वहाँ प्रभू इशू के काफी सारे अनियाई थे और ये बहुत ही लंबा लेक रोम में प्रभू के जो अनियाई थे उनको लिखा गया था इसलिए रोम में जो लोग है उनको रोमी कहा जाता है रोमियों के नाम इतना लंबा जो पत्र है उसको अपन हिंदी में पत्री कहते हैं इसलिए रोमियों के नाम पत्री इसका इस पुस्तक का नाम है इसके शुरू के आठ अध्याय हमने देखे साथवे अध्याय में हमने देखा था कि मनिश्य हम ऐसे हर व्यक्ति एक पवित्र जीवन बिताना चाहता है लेकिन हमारे अंदर जो पाप का सुभाव है वो सुभाव लगाता और हमको बुर्याई की तरफ खीचता है पिछले हफ्ते हमने आठ वे अध्याय से देखा था कि एक बार जब एक प्रभु को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन कर लेता है तो उसको लगता है कि अब तो मैं प्रभु की संतान हो गया हूँ और इसका रेंड मेरे जीवन में चुकि मैं हर बात में प्रभु की आग्या मानता हूँ इसलिए मेरे जीवन में हर तरह से अनगर ही अनगर होना चाहिए ये उम्मीद बिलकुल सही है हर तरह से अनगर ही अनगर होगा लेकिन यदि आप ये सोचते हैं कि आपने प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रंड किया है और अब आप प्रभु की संतान है इसके कारण आपके जीवन में सिर्फ अनगर होना चाहिए तो ये आपके गलत फैमी है उसके कारण क्या है प्रभु मुझे और आपको हमने जो उद्धार पाया है उस चंड से हमारे जीवन को अपनी इच्छा के अनुसार प्रभु हमको ढालते हैं एक रूप देते हैं हमको हम जानते हैं लोग किस तरह से रूप देते हैं कुमार क्या करता है चिकनी मिटी लेता है उसको पहले तो अच्छी तरह से उसमें कंकड पत्थर हटाता है उसके बाद क्या करता है पानी से अच्छी तरह से गूतने के बाद खूब जमके उसके पास एक पाठ होता है उससे उस मिटी की पिटाई करता है उसकी कुटाई करता है क्यों? जिससे कि वो मिटी एकडम से जो आकरती उसको कुमार देना चाहता है उस आकरती में जाने के लिए मिटी एकडम से तयार हो जाए तो कोई भी व्यक्ति जब किसी को रूप रेखा देता है या एक आकरशक आकरती देता है तो उसके पहले मार पीट, कुटाई सब होती है उसी तरह से जब एक आदमी लकडी से मूर्ती बनाता है तो ठोक पीट के बहुती अच्छे किस्म की लकडी लेता है जिसमें बीच में कहीं से कुछ भी पोला नहीं होता है उसके बाद क्या करता है उसके बाद वो हतोडी और चैनी लेकर उस लकडी को काटता है उसमें जो कुछ अनावशक है उस सब को पहले काट कर अलग कर देता है उसके बाद क्या करता है वो उससे भी जादा धारदार उससे भी छोटी सी चैनी लेकर उसको और शेप देता है फिर क्या करता है वो उसस नाक वगरा को अच्छी रूप रेखा देता है फिर क्या करता है काम समाप्त नहीं होता है उसके बाद वो सैंड पेपर लेता है और उसको जम के घिसता है कोई भी कलाकार जब एक सुन्दर सी कलाकरती बनाता है तो उस बनाने की जो प्रक्रिया है वो बहुत दर्द भरी प्रक्रिया होती है इसी तरह से जब पत्थर से कोई मूर्ती बनाता है तो उसको काट काट के काट काट के ठोक ठोक की तो बनाता है पिछले हफ़ते हमने आठवे अध्यायसी यह देखा था कि जब एक व्यक्ति प्रभु ईशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन कर लेता है तो ग्रहन करने के बाद उसके जीवन में प्रभु इस तरह से उसको कई प्रकर की परिस्तितियों से होकर गुजरने देते हैं जिससे कि उसका जीवन जिस जो आकरती लेनी चाहिए उसके जीवन में जिस तरह के रूप आ जाना चाहिए प्रभु उसको वो रूप प्रदान करते हैं अच्छा इतना सुनने के बाद कोई भी व्यक्ति ये सोच सकता है या कह सकता है या अक्सर हम मेंसे कई लोग कहते हैं अच्छा ठीक है ये बात तो हमने समझ ली कि हमारे जीवन में जो कुछ होता है वो प्रभू उन सब चीजों को लेकर हमारे जीवन को एक अच्छा सा रूह देते हैं लेकिन एक बात समझ में नहीं आती है कि हमारे जीवन में कई बार बहुत ही दुष्ट प्रकार के लोग आकर हमसे व्यवहार करते हैं दुष्ट व्यक्ति अनाविश्यक रूप से हमारे जीवन में दखल देता है ये क्यों कई बार ये प्रशन भी होता है कि यदि प्रभू इस सारे विश्व का नियंतरन कर रहे हैं तो विश्व में ऐसे लोग क्यों होते हैं जो कि मूल तोर पर बेसिकली बुरे हैं, दुष्ट हैं, क्रूर हैं, अत्याचारी हैं नौवा अध्याय बहुत सारे प्रशनों का जवाब देता है और उसमें से एक प्रशन ये है कि क्यों प्रभू ऐसे लोगों को इस संसार में आने की अनुमती देते हैं बढ़ने की अनुमती देते हैं आप स्वयम शायद ये प्रशन अपने जीवन के बारे में पूछेंगे कि देखिए शास्त्री सर, मैं प्रभू का आनी आई हूँ मैंने प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया है लेकिन मेरे चाचा, ताउ, मामा, भतीजे इन लोगों में से उस फलाने व्यक्ति को देखिए वो कितना दुष्ट है और वो मेरे जीवन में कितनी परेशानी पैदा करता है इसका आधा उत्तर पिछले हफते मैं दे चुका हूँ आधा उत्तर ये है कि प्रभू उन सब का उपयोग करके मुझे और आपको एक अच्छा सा रूप दे रहे हैं बाकी आधा उत्तर अध्याए नो में हम देखते हैं अध्याए नो का शलोक जो सत्र हुआ शलोक है या सत्र हुआ पद है वहाँ पर लिखा हुआ है पवित्र शास्त्र मतलब प्रभू का वचन प्रभू के वचन में फिरोन से कहा गया मैंने तुझे इसलिए खड़ा किया कि तुझ में अपनी सामर्थ दिखाऊं और मेरे नाम का प्रचार सारी दुनिया में हो ये घटना आप मैंसे कुछ लोगों को याद है कुछ लोगों को शायद याद नहीं है कुछ लोगों ने ये घटना नहीं सुनी होगी पवित्र बाइबल जब हम शुरू से अध्यान कर रहे थे तब मैंने एक एतिहासिक घटना आपको बताई थी जिनोंने ये घटना नहीं सुनी है वो अभी सुन ले आज से लगभग चार हजार साल पहली की बात है प्रभू के द्वारा चुने गए लोगों को मिस्र देश में बहुत यदिक पीड़ा दी गई उनको गुलाम बनाया गया उनसे जबरदस्ती काम करवाया गया यदि एक आदमी एक दिन में सौ इंट बना सकता है तो उसको दोसों का कोटा दिया गया और जब वो शाम तक दोसों नहीं बना पाता तो जम के हंटरों से मार पड़ती थी ये कौन लोग थे जो इंट बनाते थे प्रभू के बच्चे प्रभू के अनियाई प्रभू के इन ये अनियाईयों ने दस्यों साल प्रभु की दोहाई दी है प्रभु आप ये देख नहीं रहे हैं क्या कि आपके बच्चे इस संसार में किस तरह से पीडित हो रहे हैं किस तरह से उनको पीडित किया जा रहा है और कौन कर रहा है ये मिस्र देश का शाहंशा जिसको फिरौन कहा जाता है और आखर में तो स्तिति बहुत खराब हो गई थी फिरौन ने ये आग्या निकाल दी थी कि प्रभु के बच्चे इस्राइली लोग उनके घरों में जितने नर पैदा होते हैं उन साब को ले जाकर मिस्र देश की जो सबसे बड़ी नदी है नील नदी उसमें डाल दिया जाए नील नदी बहुत गहरी है और एक नए नए पैदा हुए बच्चे को आप उस पानी में डाल देंगे तो वो तो ठंड बर में खतम हो जाएगा वो बच्चेगा नहीं जरा सोचिए एक ऐसी जनता बीस लाग के करीब जो प्रभु की आज्या मानती है जो प्रभु का भाय मानते हैं जो प्रभु की इच्चा के अनुसर जीवन बिताते हैं पहले तो फिरौन नामक इस बातशाह ने उनका अपना गुलाम बना लिया उसके बाद उनसे जितना काम हो सकता है उससे दुगना काम दिया और जब दुगना काम नहीं हुआ तो उनको बहुत बुरी तरह से पीडित किया गया लेकिन इसके बावजूद जब वो जनता प्रभू में अपने विश्वास के कारण टूटी नहीं जब वो किसी भी तरह से उस जनता के मन को उनकी इच्छा को उनकी सामर्त को जब तोड नहीं पाए तो फिरौन ने आखरी चाल चली आखरी हतिया तुमारे घरों में यदि क कोई भी लड़का पैदा होता है तो पैदा होते ही उसको नदी में डाल देना इतना ही नहीं जो दाईयें उस समय डेलिवरी लेती थी ये सब राजा के अंडर थी राजा ने उन दाईयों को आग्या दी कि जैसे ही तुम प्रभू के जो बच्चे हैं उनमें से किसी स्त्री को पुत्र जन्म देखते हुए देखो तो जैसे ही वो जन्म ले उसको मार डालना अपने खुद जानते हैं हिंदुस्तान में कई इलाकों में अभी भी ऐसा होता है यदि डेलिवरी के समय गाउं में अभी भी ऐसा कई जगह होता है डेलिवरी के समय यदि पता चलता है कि वो लड़की है, तो जो ट्रेंड दाईया होती है, या बुवाएं, फूफाएं मिलके उस बच्चे को खतम कर देती हैं, क्यों इसलिए कि हर कोई लड़का चाहता है, तो आज 21 शताबदी में ये स्थिती है, तो आज से 4000 साल पहले या 3000 साल पहले, जब शाहन शाह ने ये आग कि वो इस बात को मान ले नहीं, तो राजा उनी को खतम कर देता, लेकिन ये दाईयां प्रभु का भाय मानती थी, जिसके कारण, वो लड़का हो ये लड़की उसको जिन्दा छोड़ देते थे, और बात में जब शाहन शाह ने बुला के पूछा, कि खबरदार तुम लोग अच्छा हो जाता है और उनको मालूम है कि ये जीवित है, तो उनके सामने तो हम गला गोंट के उसको मार नहीं सकते हैं, इस तरह से वो स्त्रियां बच गई, लेकिन वो जो राजा दिराज था, या मिसर देश के जो बात्शा थे एक के बाद एक, उनसे प्रभु की वानी लिए थी, मैंने तुमको इस कारण खड़ा किया है, और ये बुराई करने के लिए मैंने तुमको इस कारण अनुमती दी है, जिससे कि मैं अपनी सामर्थ तुमारी बुराई के बावजू दिखा सकूं, और इस खटना का आखरी जो चैप्टर है, आखरी अध्याय है, वो म रभू के दास, मुसा ने जाके कहा कि रभू के बच्चों को छोड़ दो, नहीं, मैं कैसे छोड़ू, अरे बीस लाख, मुफ्त की जो क्या कहना है चाहिए, गुलाम कोई छोड़ेगा क्या, नहीं छोड़ना चाहता था, रभू ने क्या किया, पहली मुसीबत, दूसरी मु मिस्र देश के हर परिवार में पहलो ठेका, प्रभू ने साहार कर दिया, जब मिस्र देश में हाहा कार मच गया, तब फिरौने का ले जाओ, अपने बाल बच्चों, अपनी संपती, अपने जानुवर, और जाने से पहले तुमको क्या चाहिए, बोल दो और ले जाओ, इस प्रभू के बच्चों को प्रभू ने चुड़ा कर उस देश से एक ऐसे देश में पहुँचाया, जिसके बारे में कहा जाता है कि वहाँ दूद और शहत की नदियां बहती हैं, प्रभू ने ऐसा क्यों किया, क्यों उस फिरौन को ये सब करने दिया, यहाँ प्रभू का ब प्रभू ने तुमको इसलिए खड़ा किया है, मतलब मैंने तुमको इसलिए राज्य दिया है, कि तुझ में अपनी सामर दिखाऊं, प्रभू ने कैसे अपनी सामर दिखाई थी, यह घटना भी मैं उन लोगों के लिए थोड़ा सा ब्रीफ में बता दूँ, जो लोग इस तो सुन नहीं पाये थे, जब मैंने बात बताई थी, फिरण ने का ले जाओ अपनी सारी जनता को, तो महान नायक मूसा बीस लाख लोगों को लेकर जब आगे बड़े, थोड़ी दिर के बाद फिरण को लगा रहे, बीस लाख गुलाम, मैंने उनको ऐसी जाने दिया, फिरण अपने सारे सैनिकों को और सारे रथों को लेकर इन लोगों का पीछा करने गया, क्या हुआ, ये लोग जब आगे बड़े तो सामने समुद्र है, समुद्र इतना गहरा होता है कि उसमें कोई तेर के भी पार नहीं निकल सकता, उस समें प्रबु की आग्या के अनुस प्रबु के दास मुसा ने जब अपने हाग की लाठी को पानी के उपर यह उठाया, तो समुद्र का पानी दो होकर बट गया, और प्रबु के बच्चे उस पानी में होकर सूखे सूखे में समुद्र के पार निकल गए, जब फिरण ने देखा कि समुद्र बट गया है, सू पुखे में लोग जा रहे हैं तो फिरौन अपनी सेना के साथ उनका पीछा करने लगा, क्या हुआ? प्रभु के बच्चे जैसे ही समुद्र से बाहर निकल गए, प्रभु ने आग्या दी अपने दास को पीछे मुड़कर उस समुद्र के उपर उसी लाठी को उठाओ, मुसे नशेशन ऐसा ही किया, और समुद्र का सारा पानी वापसा के मिल गया, फिरौन और उसकी सारी सेना जल के अंदर ढूपकर मटिया मेट समाप्त हो गी, क्यों प्रभु ने इस फिरौन को खड़ा किया, प्रभु ने क्यों इस फिरौन को अधिकार दिया, प्रभु का दिखाता है मैंने तुम को इसलिए खड़ा किया कि तुम मैं अपनी सामर्द दिखाऊं और मेरे नाम का प्रचार सारी पृत्वी पर हो ऐसा हो क्या जी है कि इस घटना के कि चालीस साल बाद कि यह बात याद रखें कि चार साल बाद नहीं दस साल बाद नहीं चालीस साल के बाद जब यह बीस लाख लोग उस देश में पहुँचे जो देश प्रभू ने इनको प्रामिस किया था जिस देश के बारे में प्रभू ने कहा था कि मैं तुमको दूद और शहद की नदिया बहने वाले देश में ले जाओंगा वहाँ जब पहुचे तब जो लोग उस देश का भेद लेने के लिए गए थे उनसे उस देश की एक स्तुरी ने राहाब नाम की एक स्तुरी ने क्या कहा इस देश में हर कोई जानता है कि प्रभू तुमारे साथ है कैसे जानता है अरे ये लोग तो 40 साल जंगल में मारे मारे फिरे थे ये 20 लाख लोग जिनको प्रभू मिस्र देश से छुड़ा कर लाए थे उसके अगले 40 साल ये लोग मरिभूमी में फिरते रहे थे कोई ऐसा बड़ा काईरी नहीं हुआ था जिससे की बाकी लोग जान सकें कि प्रभू इनके साथ है तो 40 साल के बाद उस त्री ने और उस त्री जिस शहर में थी उस शहर के नाम था येरीहो येरीहो के लोगों को कैसे पता चला कि प्रभू शक्तिशाली प्रभू है जो इस जनता के साथ है जो इस जनता के लिए कुछ भी करने के लिए तयार है कैसे पता चला प्रभू ने फिरौन से जो बात कही थी मैंने तुझे इसलिए खड़ा किया है कि तुझ में अपनी सामर्द दिखाऊं और जिससे इतना ही नहीं मेरे नाम का प्रचार सारी प्रुपी पर हो 40 साल के बाद भी जिस देश में ये लोग पहुँचे उस देश के लोग जानते थे कि प्रभू इन लोगों के साथ है प्रभू इनकी मदद करेंगे प्रभू इनकी सुरक्षा करेंगे और प्रभू इनको उधार प्रदान करेंगे और लोग दर के मारे काप रहे थे आज संदेश के आरम में मैंने एक प्रश्न पूछा था मेरे और आपके जीवन में कई बार हम ऐसे लोगों को देखते हैं या ऐसे लोगों से हमारा पाला पड़ता है जो की स्वभाव में बहुती क्रूर, बहुती दुष्ट और बहुती नीच होते हैं क्यों प्रभू इस तरह के लोगों को हमारे जीवन में आने देते हैं ये है उसका उत्तर, नौवा अध्याय उसका उत्तर देता है मैंने मेरे प्रिय बच्चे, तुमारे जीवन में कुछ नीच, कुछ दुष्ट, अत्याचारी लोगों को मैंने स्वयम जानकर खड़ा किया है, जिससे कि उन लोगों से मैं जिस तरह का व्यभार करूंगा, वो व्यभार जब तुम देखोगे, तब तुम जान जाओगे कि मैं ईश्वर हूँ, मैं तुमको मुप्ति देता हूँ मैं तुमारे जीवन को नियंतरित करता हूँ, मैं तुमारी अगवाई करता हूँ और मैं तुमको अनग्रह देता है इतना ही नहीं जब उस व्यक्ति के द्वारा मैं कारी करूंगा और जब तुम अनग्रह पाओगे तो पचास लोग इस बात को देखेंगे और जब पचास लोग इस बात को तुमारे घाओं में देखेंगे तो उसके द्वारा वे लोग इस व्यक्ति अलग है मैं जरह एक बात पूछूं आज इस सभा में जितने लोग बैठे हुए हैं सब लोग क्या हमेशे यही रहेंगे जी नहीं हम अपने अपने गाओं को छोड़ कर अपने परिवार को छोड़ कर अपने माबाप अपने अपनी पत्नी अपने बच्चों को हैं जिससे कि हमारा परिवार अच्छी तरह से पल सके लेकिन आपको क्या लगता है कि हमारा सारा जीवन यहीं बीतेगा जी नहीं जब प्रभू मदद करेंगे तब हम मैंसे हर व्यक्ति अपने अपने गाओं अपने अपने घर वापस चाहेगा जब आप प्रभू की संतान होते हुए जब आप अपने गाओं वापस चाहेंगे जब आप अपने परिवार वापस चाहेंगे तब आपके परिवार और आपके गाओं के सेकड़ों लोग शायद हजारों लोग आपको देखेंगे अरे फलाना वो वापस आगया है क्या वो अपनी नोकरी से वापस आगया है क्या और जब उन लोगों को ये बात बताई जाएगी कि आप प्रभू येशु के सच्चे समर्पित अनियाई हैं तब सब लोगों के मन में जिग्यासा होगी अच्छा प्रभू येशु का अनियाई है यहां गाउं से जाने से पहले तो वो हर तरह का कुकर्म करता था करने में सबसे आगे रहता था हर तरह के नीच काम करने में वो हमेशा आगे रहता था अच्छा तो नौकरी और नौकरी में थोड़ा बहुत परिवार के लिए उसने पैसा बने उसके साथ-साथ उसका स्वभाव भी बदल गये क्या अच्छा क्या प्रभु ईशू इस तरह के व्यक्ति के जीवन में बदलाव ला सकते हैं ये सोच कर आपके परिवार के लोग आपके गाओं के लोग आपके जीवन को देखना चाहेंगे लेकिन जब आप उन लोगों के बीच में अपने लोगों के बीच में वापस चाहेंगे तब कई बार ऐसे लोग भी वहाँ उठ खड़े होंगे जो शायद आपके परिवार के हैं शायद आपके पड़ोस के हैं शायद आपके गाउं के हैं लेकिन जो आपके साथ बहुत ही नीच व्यवहार करेंगे जो हर तरह से आपको धोका देने की कोशिश करेंगे आपका नाम बतनाम करने की कोशिश करेंगे आपको लूटने की कोशिश करेंगे आपके परिवार के लिए तमाम तरह की बादा खड़ा करेंगे तब आपको लगेगा कि है प्रभू मैं मैंने कितनी कड़ी मेहनत अपने गाव अपने घर वालों को छोड़ कर दूर जाकर मेहनत की जिससे कि मेरे परिवार का अच्छा पालन कोशन हो सके और जब मैं काम कर रहा था उस दोरान प्रभू मैंने आपको जाना मैंने आपकी वानी सुनी मैंने आपको मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया मैंने अपने जीवन के सारे बुरे कर्म छोड़ दिये मेरी वानी बदल गई मेरे सोचने का तरीका बदल गया मेरे कर्म बदल गए फिर प्रभू ये मेरे जीवन में ऐसा क्यों हो रहा है तब इस बात को याद रखें ये जो भी हो रहा है प्रभू इसे अग्यान नहीं है प्रभू के 20 लाख बच्चों को ये बादशा कितने क्रूर तरीके से सता रहा था प्रभू इसे अग्यान नहीं थे और जब प्रभू ने अपने लोगों को छुटकरा दिया उसके साथ साथ उस बात्षा से ये भी बात बोली कि मैंने तुझे इसलिए खड़ा किया है कि मेरा नाम, मेरे नाम की महिमा हो मेरे नाम की प्रशनसा हो इतना ही नहीं सारी दुनिया के लोग इस बात को जान लें कि मैं प्रभू हूँ और मैं अपने लोगों का ख्याल रखता हूँ मैं उनकी सुरच्शा करता हूँ और उनको जो भी जरूरत है उस जरूरत की बात को मैं प्रदान करता हूँ एक्जाटली इसी तरह से खलको जब आप अपने गाउं जाएंगे अपने लोगों के बीच रहेंगे तब जब आपका जीवन देखकर लोग कहेंगे कि अच्छा ये ओ ये जाने से पहले तो जब यहां से गया था नोकरी के लिए तब तो ये विलकुल अलग था अब तो इसका जीवन बहुत बदल गय है और जब वो कहेंगे कि अच्छा हो सकता है कि ये अभी अभी वापस आया है नाटा कर रहा हो दो चार दिन जरा रुप जाओ तो ये अपने पुरहने रास्ते पर आ जाएगा फिर से गाली के लोच देने लगेगा और हमारे साथ मद्यपान भी करेगा और हर तरह के कुकर करने में हमारे साथ आजाएगा जोड़ जाएगा तब आपका जीवन उनके बीच में इस बात की गवाही होगा कि नहीं मेरे जीवन में जो परिवर्तन आया है वो परिवर्तन स्थाई है एक छंड के लिए नहीं है पूरे जीवन के लिए परिवर्तन आया मैंने अपने जी प्रभू ने मेरे जीवन में जो बदलाव किया है वो एक छंड बर का बदलाव नहीं था, वो एक स्थाई बदलाव था, ऐसे अउसर पर ऐसे लोग खड़े हो जाएंगे जो हर तरह की बुराई से, बुराई के द्वारा आपका जीवन नरक बनाने की कोशिश करेंगे, तब इस बात को याद रखें कि 20 लाग की प्रजा को सपाने के लिए प्रभू ने जिस तरह से फिरौन को अनुमती दी थी, उस तरह से प्रभू ने अनुमती दी है कि ये लोग आपको तकलीफ दें, क्यों? इसलिए कि जब वो व्यक्ति वो दुष्ट आपको तकलीफ देता है, तब उसके प्रति आपका व्यवहार प्रभू के उपर आपका भरोसा और मनसा वाच्या कर्मना आप उस व्यक्ति से किस तरह से पेश आते हैं इसके द्वारा प्रभू के नाम की महिमा हो उस व्यक्ति को समय आने पर प्रभू नियंत्रित करेंगे निश्चित रूप से लेकि कि आपके द्वारा प्रभू के नाम की महिमा हो और इवन वो व्यक्ति जो इस तरह से आपके साथ दुष्टता कर रहा है उसके द्वारा प्रभू के नाम की महिमा हो मैं ने सुचा आज जब मैं इस पत को पढ़ रहा था तब मुझे लगा कि ये हम सब के लिए एक बहुत बड़ा पाठ है हम ऐसा कौन बेखती है जिसको जीवन में ऐसे लोगों से पाला नहीं पड़ा जो इस तरह से हर तरह से आपको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं आपको धोका देने की कोशिश करते हैं हर तरह से आपको लूटने की कोशिश करते हैं जब ऐसे लोगों से आपका पाला पड़ता है तब एकदम से मन में इच्छा होती है ये पूछने की प्रभू मैं तो आपका बच्चा हूँ प्रभू आपने क्यों इस तरह से एक व्यक्ति को अनुमती दी कि वो मेरे साथ इस तरह का व्यभार करे तब जरा प्रभू के बच्चन को मुड़ कर देख लीजिए प्रभु कई बार हमारे जीवन में ऐसे लोगों को इसलिए खड़ा करते हैं नमबर एक प्रभु के नाम की बहिमा हो नमबर दो सब लोगों के बीच में ये बात फैल जाए कि प्रभु आपके जीवन में कार्य करते हैं उसके पहले चौदे हुए पद में हम देखते हैं इसलिए हम क्या कहें क्या प्रभु के हाँ अन्याय हैं कभी नहीं इस बात को हर व्यक्ति याद रखे कि प्रभु जिनके हाथों में हमने अपने जीवन को अर्पित किया है प्रभू के हाथ में कोई अन्याय नहीं है देखिए यदि अन्याय होता तो आज हम कहा होते इवन न्याय होता तो हम कहा होते यदि अन्याय होता तो हम कभी प्रभू के बच्चे बन सकते थे क्या कभी नहीं और यदि न्याय होता न्याए होता तो हम कैसे प्रभू के बच्चे बन जाते न्याए होता तो हमारे पापों के न्याए होता और हमेंसे कोई बच्च नहीं पाता प्रभू के पास ना तो अन्याए है ना न्याए है प्रभू के पास क्या है कृपा क्रुपा क्या चीज है जब हम प्रभु के पास जाते हैं तब हमको देखकर जब प्रभु इस बात को समझते हैं कि हाँ इसको तो सदा सरवदा के लिए सजा देनी चाहिए लेकिन मैं न्याय के अनुसार नहीं कृपा के अनुसार इसकी एक्ति को एक नया जीवन प्रदान करूँगा इसलिए मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ आपके जीवन में इस बात को याद रखें प्रभु के पास जब हम जाते हैं तब ना तो न्याय के हिसाब से हमसे विवहार करते हैं न्याय के हिसाब से विवहार किया होता तो आज हम मैंसे कोई भी व्यक्ति यहां नहीं होता नहीं प्रभू हमसे अन्याय के साथ भी अवहार करते हैं जीवन में जो भी बुराई आते हैं प्रभू उस बात को इसलिए आने देते हैं जिससे के हमको अच्छी तरह से बदल कर रूप बदल कर परिश्कृत करके हमको एक अच्छा व्यक्ति बना सके तो फिर प्रभू के पास क्या है प्रभू के पास ना तो न्याय है ना न्याय है प्रभू के पास है मेरे और आप के लिए कृपा जब हम प्रभू के पास पहुंचके कहते है प्रभू, मैं एक पापी हूँ, मैं अपने स्वेम के कर्मों से अपने आपको नहीं बचा सकता मुझ पर दया कीजिए, तब प्रभू कहते हैं, है मेरे बच्चे, मैं जानता हूँ कि तु अपने आपका बचाव नहीं कर सकता इसलिए तो मैंने अपने एक लोटे पुत्र प्रभुई इशु को आज से 2000 साल पहले इस अंसार में मनिश के रूप में भेजा था, जिससे कि सूली पर तुमारे पापों के लिए वो प्राइस चित करे, और उस प्राइस चित के कारण मैं न्याय के साथ तेरे साथ पेश नही मैं अन्याय के साथ भी पेश नहीं आओंगा, ऐसा करूंगा तो तू खतम हो जाएगा, मैं तेरे साथ कृपा का व्यावार करूंगा मेरे बच्चे और इसलिए आज मैं तुमको शाश्वत जीवन प्रदान कर रहा हूं, एक बार जब शाश्वत जीवन मिल जाता है, उसके हम जरा देखिये प्रभू, ये आदमी, ये आदमी, वो क्या कर रहा है मेरे साथ, ये प्रभू ये कैसा अन्याय है, तो प्रभू हमको जवाब देते हैं, मेरे बेटे या मेरी बेटी अन्याय नहीं है, मैं तुझे, तु अभी जो है उससे एक और अच्छा व्यक्ति बना रहा हूं और उसके लिए इस व्यक्ति का उपयोग कर रहा हूं, जिस तरह से जब हथोड़ा पत्थर पर वार करता है, छैनी पत्थर पर वार करती है, पत्थर को दर्द होता है, मानली जब पत्थर जीवित होता है तो उसको दर्द होता, उसको वो हथोड़ा पसंद नहीं आता वो चैनी पसंद नहीं आती लेकिन जब एक कुशल कारीगर हथोड़े चैनी से उस पत्थर पर कुछ देर कारी करता है तो पत्थर कितना सुंदर कितना आकरशित हो जाता है उसी तरह से प्रभू इन लोगों का उपयोग करके मुझे और आपको एक नया रूप दे रहे हमारे रूप आंतर हो रहा है इसलिए यदि आपको लग रहा है कि आपके साथ अन्याए हो रहा है अन्याए नहीं हो रहा है प्रभू आपको एक नया रूप दे रहे हैं लेकिन वो व्यक्ति जो ये कठोर कारी आपके जीवन में कर रहा है प्रभू उसके साथ निश्चित रूप से व्यवहार करेंगे वो नहीं बचेगा लेकिन प्रभू अपने समय में उसके साथ व्यवहार करेंगे और जब प्रभू का स्पर्ष उस व्यक्ति पर आएगा तब प्रभु के नाम की महिमा होगी सारी दुनिया के लोग समझ जाएंगी कि आप प्रभु के बच्चे है और आप के विरुद जिस व्यक्ति ने उंगली उठाई थी वो व्यक्ति नहीं बच्चा है इस तरह से प्रभु के नाम की महिमा होगी आज नौवे अध्याय में और भी बहुत सारी बाते हैं लेकिन इदि हम पचास बातों को देखने जाएंगे तो एक बात भी याद नहीं रख पाएंगे इसलिए मैंने सोचा कि इस अध्याय में जो पचासों बाते हैं उसमें से सर्फ एक बात हम देखेंगे एक बात का अध्यायन करेंगे एक बात को समझ जाएंगे तो उमन में रहेगा मैं फिर से मैंने जो बोला उसका संशेप याद दिलाना चाहता हूँ आपने प्रबु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया उसके बाद आपकी उमीद यह है कि जीवन में सब अच्छा होगा लेकिन कई बार जीवन में बुरे लोग भी आकर हमसे विवहार करते हैं तब हमको बहुत दर्द होता है लेकिन ये वो दर्द है जब पत्थर को दर्द होता है जब हतोड़ी चैने से उस पर वार होता है इस बात को हम समझ जाएं तो प्रभू हमको शेप करके एक जो रूपांतर हमारा कर रहे हैं उसको समझ जाएंगे दूसरी और उस व्यक्ति वो जो हमारे जीवन में दुष्टिता कर रहा है उसके बारे में फिकर ना करें जब समय आएगा तब रभू उसको भी स्पर्श करेंगे तब सब लोग जान जाएंगे कि आप रभू के बच्चे हैं आप रभू की संतान हैं उसके साथ साथ मैंने आज ये एक बात और बताई थी प्रभू येश्व आज से दो हजार साल पहले इस संसार में पधारे थे क्यों पधारे थे मुझे और आपको एक नया जीवन देने के लिए आज से बहुत साल पहले मैंने प्रभू के सामने गुटने टेक कर प्रभू को मुक्ति दाता की रूप में ग्रहण किया तब से मेरे जीवन में एक विशेश खुशी है एक विशेश शांती है इस सभा में ऐसे कई भाई बहन लोग हैं जिन्होंने प्रभू को मुक्ति दाता की रूप में ग्रहण किया जिनके जीवन में ये शांती है यदि इस सभा में आज ऐसा कोई भाई ये ऐसी कोई बहन है जिसने आज तक प्रभु ईशु के द्वारा ये मुक्ति ये शांती नहीं पाई है तो आज यहां से जाने से पहले इस बात का यकीन कर लें कि आपके हाथ में आपके जीवन में वो शांती है यदि आपको ये बात समझ में नहीं आ रही है एकदम नई बात है कोई बात नहीं हम इन बातों को समझाने के लिए यहां पर आए हैं और इसलिए मीटिंग के सभा के आखर में आप मुझ से आकर बात कीजिए मैं आपको डीटेल में विस्तार से समझाओंगा हमारे बीच में और भी कई भाई लोग है मैं आपको उनकी तरफ भी इशारा कर दूँगा वो लोग आपको समझा देंगे लेकिन हाँ जाने से पहले हमें से कई लोग के जीवन में ये जो शाश्वत शांती है उसको पाने के बाद ही यहां से जाएं आज प्रभू ने हम सबको इस तरह से एकतरित होने के लिए अपन सबकी मदद की इस भारी वरसात के बावजूद आज इस सत्संग में हम आ सके उसके लिए मैं प्रभू का शुक्र गुजार हूँ प्रभू आप सबको अपना अनुग्रह दें जै मसीद दोस्तों मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जानसंसी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एबम सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पार्थिमला को सब्सक्राइब कर लें सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है पहले उसे क्लिक कर दें उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें बस हो गया काम अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोथ साहन देता है जै मसीह की